दोस्तो आज हम आये हैं एक नए प्लोट के रिव्यू के लिए गौलापार सितापुर में यहां प्लोट है और अभी आप यहां रोड देख रहे हैं यहां में रोड है उपर की तरफ अगर हम देखें तो हलदवानी की तरफ यहां रोड जाती है यहां आप नीची की तरफ द अपना यूटूब चैनल सार्थक डिल्स दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मैं यहाँ पर आपके लिए प्रॉपटी से रिलेटेट नए नए रिव्यूज लेकर आता रहता हूं दोस्तों आज भी मैं आपके लिए काफी सांदार प्रॉपटी का एक रिव्यू लेकर दोस्तों काफी सांदार प्राइस के सांत में आज आपकी प्रॉपटी रहने वाली है दोस्तों आप सब मैंसे जो कोई भी चैनल को आज पहली बार देख रहे हैं जरूर सब्सक्राइब कर लिजेगा सांथी बैल इकन दबाना मत भूलेगा इससे कि मेरे आने वाले सबी वी दोस्तो अगर मैं आपको back side से दिखाऊं तो यहाँ पर काफी सांदार यह valley आपको देखने को मिलेगी जो कि आपका plot से काफी सांदार location को यह बना देता है जिसमें कि आप देखेंगे आज़ पास clinic, school, काफी colony और काफी development इसके आज़ पास आपको देखने को मिलेगा यह सितापूर रोट से अब हम right side turn होंगे और यहाँ से महज 20 मिटर मां आज़ आपका यह plot रहने वाला है दोस्तो आगए हम plot में और करते हैं इसका review दोस्तो आगए हम plot में और here हम a plot यह सामना आपको लीग नजर आ रही है इससे नीचे की तरफ जो सामने मकान है यहाँ तक यह पुरा plot रहने वाला है दोस्तो यहाँ से जो आप यह link road देख रहे हैं इसी road से लगी हुई यह property है जो की एक विगा की यह property है दोस्तो इसमें आपको जो यह league नजर आ रही है यहाँ से एक लगभग 16 feet का इसमें एक रास्ता भी इनका पीछे की तरफ जाने के लिए इसमें दिया जाएगा दोस्तो उसके बाद जो आपके plot का depth रहेगा जो इस road से जो आपका link road है इससे लग कर 40 feet का इसमें आपका front रहेगा और अगर बगल की road से हम बात करें तो 40 feet का इसमें आपका depth रहेगा दोस्तो आप बात कर लेते हैं इसके face की जैसा कि आपने यह link road से लगा हुआ देखा है यहाँ से आपका east facing इसमें रहेगा बात कर लेते हैं बगल से जो इसमा 16 feet का लगवा road जाएगा वहाँ से अगर हम face की बात कर लें तो वह north face आपका इसमें बनेगा दोस्तो two side open यह plot रहने वाला है एक तरफ आपका east facing है और एक तरफ north facing corner की यह property आपकी रहने वाली है जो की काफी सांदार location और सांदार size के साथ में available है दोस्तो यहाँ रोड देख रहे हैं यहाँ 25 feet का रोड है सामने आप link road देख रहे हैं उससे सिर्फ तीसरे number का यह खेत है जो की महच आपका लगभग 20 meter का यहाँ पर आपका link road से distance होगा दोस्तो अब एक तरफ में यह link से पीछी के तरफ जाके भी इसका view आपको करवाओं और यहाँ सामने आप देखी यहाँ स्कूल है और यहाँ स्कूटी जा रही है यहाँ लिंक road है दोस्तो यह हम property के back side में आये हैं और यहाँ से आप यहाँ देखे यह है इसका पूरा जो front view है यह है इसका front view है सामने पूरा आपको इसमें hill view नजर आएगा और दोस्तो जिस league में हम चल रहे हैं यहाँ से इसमें लगभग 16 फिट का एक इसमें रास्ता रहने वाला है दोस्तो एक बार मैं इसका आपको आसपास का view भी में करवाओं यहाँ आप देखे यहाँ आसपास की location है यह सामने आप देखे यहाँ पर यह ट्यूवल है जिस तरह साब देख रहे हैं बीजली की line होगरा सभी कुछ स्विधा यहाँ पर है पानी के line सामने ही आपने school देखे यहाँ पर कुछ मकान भी बने हुए है रियासे वाला एरिया यहाँ दोस्तो आप बात कर लेते हैं ऐहाँ पानी की तो जैसा कि मैं आपको अभी दिखाय था यही पर ट्यूबल है पानी के line भी यही हम रोड में है जनरल फैसिली की रोट तीनु जीज़ें पूरी हो हो चुकी हैं अब बात कर लेते हैं एजुगेसिंस से लिलेटेड स्कूल से रिलेटेड सुधाओं की वह भी आपका लगभद 2-5 km के रेडियस में आपको आसानी से मिल जाएंगी अब बात कर लेते हैं पब्लिक टांसपोर्ट की महच आपका यहां से 500 मिंटर का डिस्टेंस ट्रांसपोर्ट का रहने वाला है अब बात कर लेते हैं मेडिकल फैसिलिटीज की जो जनरल फैसिलिटीज हैं वह तो आपको लगभद यहां पर 500 मिंटर की डिस्टेंस में आपका आसानी से मिल जाएंगी उसके अलावा अधर के लिए आपको लगभद 8-10 किलमेटर की फैने वाला है कि हम दोस्तों रिभी तो पूरा हो चुका कैसी रही है प्रॉपर्टी ज़रूर बताएगा दोस्तों जैसा कि आपने देखा कि गौला पार्क के अंदर या प्रॉपर्टी थी और Лिंग रोड से लगी है प्रॉपर्टी है में रोटे काफी नजदी है प्रॉ खार झार फिर झाल